पर्दे के पीछे परमेश्वर काम कर रहे हैं, आपके लिए योजनाएं बना रहे हैं।
इस मुश्किल दौर से, इस मुश्किल बातों से इन्हें बाहर निकालें।
सुबह शाम की प्रार्थनाओं को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
मसीह की। मैं गोरखपुर से बोल रही हूँ, किरण शाही। मेरे लड़के को 28 दिसंबर की रात में चार बार दौरा पड़ गया था। बहुत ज़्यादा उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। मैंने सिस्टर Amrita masih और ब्रदर pk masih की टीम से प्रार्थना करवाया। उन्होंने प्रार्थना किया। फिलहाल अभी वो बहुत ठीक है, अभी तक उसको नहीं परेशानी हुआ है। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ ईश्वर को, प्लस इनकी टीम को, प्लस इनको, और ईश्वर से ही प्रार्थना करती हूँ कि इनकी इनकी मिनिस्ट्री जो है बहुत आगे बढ़ती चली जाए। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि बहुत बार ऐसा समय आता है जब एक विश्वासी के जीवन में कठिन समय होता है। उस समय उस विश्वासी के मन में ये विचार उत्पन्न होते हैं कि परमेश्वर कहाँ है। कई बार जब उसके परिवार वाले या फिर अन्य लोग विश्वासी को स्ट्रगल करते हुए देखते हैं तो वो कहते हैं, सोचते हैं, कहाँ है इसका परमेश्वर जिसकी ये इतनी उपासना करता है, जिसके बारे में ये प्रचार करता है, जिसके ये रात दिन वचनों पर ध्यान करता है, कहाँ है इसका परमेश्वर, इसको परमेश्वर इससे क्यों नहीं बचाता। ऐसे समय में जब ये कठिन समय से होकर गुजर रहा है। कई बार जीवन में ऐसा समय आता है जब बहुत सारे भाई बहन प्रार्थना करते हैं लेकिन उनकी प्रार्थना का उत्तर उन्हें नहीं मिलता। तब उनके मन में यह सवाल आता है कि कहाँ है परमेश्वर। लोग भी उनसे पूछते हैं कि जिससे तुम प्रार्थना कर रहे हो वो तुम्हारी प्रार्थना को क्यों नहीं सुन रहा। कई बार मन में परेशानियों के कारण सवाल उत्पन्न होता है कि परमेश्वर कहाँ है। हो सकता है आप किसी हानि से होकर गुजरे हों, आपका कोई नुकसान हुआ हो, जिसके कारण आपके मन में यह सवाल उत्पन्न हो रहा है कि परमेश्वर कहाँ है। यदि परमेश्वर है तो वो मुझे इस समस्या से बाहर क्यों नहीं निकालता, उसने मुझे प्रोटेक्ट क्यों नहीं किया, उसने मेरे जीवन में ऐसा क्यों होने दिया। कहाँ है परमेश्वर जिस पर मैं भरोसा करता हूं, वो परमेश्वर कहाँ है। कई बार जीवन में ऐसा सवाल उत्पन्न होता है। हम भजनकार दाऊद के जीवन में देखते हैं कि वो भी एक समय में स्ट्रगल से होकर गुजर रहे थे और उनके लिए भी बहुत सारे लोग इसी प्रकार से सोचते हैं कि कहाँ है इनका परमेश्वर, इसका परमेश्वर कहाँ है जिसकी ये उपासना करता है, जिसके पीछे चलता है, इसका परमेश्वर कहाँ है। भजन संहिता की किताब उसका बयालीस अध्याय और तीन पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
मेरे आंसू दिन और रात मेरा आहार हुए हैं और लोग दिन भर मुझसे कहते रहते हैं, तेरा परमेश्वर कहाँ है। आमीन।
भजनकार यहां पर कहते हैं कि मैं दिन रात आंसू बहाता हूं, आंसुओं को मानो मैं भोजन के समान खा रहा हूं।
और लोग दिन रात मुझसे पूछते हैं कि तेरा परमेश्वर कहाँ है, जिसकी तू उपासना करता है, जिसके तू पीछे चलता है, जिसके वचनों पर तू मनन करता है, वो परमेश्वर कहाँ है? आखिर तू इस समस्या में पड़ा हुआ है, इस मुसीबत में पड़ा हुआ है, वो तेरा परमेश्वर तुझे यहां से क्यों नहीं छुटकारा देता? तेरा परमेश्वर कहाँ है? दोस्तों, जब इजरायली लोग मिस्र में रहे होंगे, जब उनके ऊपर दुख दिया जा रहा था, जब वो स्ट्रगल से होकर गुजर रहे थे, तब मिस्री लोग भी कहते होंगे कि तुम्हारा परमेश्वर कहाँ है, जिसने तुम्हारे दादा परदादाओं के जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्म किए, जिसने तुम्हें बुलाया है, जिसने तुम्हें चुना है, तुम्हारा परमेश्वर कहाँ है? जब दानियल को शेरों की मांद में डाल दिया गया, तब वहां के लोग भी कहते होंगे कि जिस परमेश्वर के लिए इसने ये स्टेप लिया था, जिससे ये प्रार्थना कर रहा था, जिसके कारण इसने राजा का विरोध किया, उसकी आज्ञा को नहीं माना, आखिर इसका परमेश्वर कहाँ है? इसका परमेश्वर इसे बचाता क्यों नहीं है? जब उसे डाला जा रहा होगा, शद्रक मेशक अबेदनगो को जब बांधा जा रहा होगा आग के भट्टे में डालने के लिए, तब राजा और सब लोग कहते होंगे कि इनका परमेश्वर कहाँ है? जिस परमेश्वर पर भरोसा रखकर ये लोग कह रहे हैं कि हम तेरी आज्ञा को नहीं मानेंगे, इनका परमेश्वर कहाँ है? अगर वो सामर्थी है तो वो इन्हें बचाता क्यों नहीं है? लेकिन दोस्तों, आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा। हो सकता है आपके मन में भी ये सवाल हो कि मेरा परमेश्वर कहाँ है, तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि परमेश्वर आपके साथ में है। जिस समस्या में आप हैं, जिस प्रॉब्लम में आप हैं, इसी समय परमेश्वर आपके साथ में है। उसने आपको छोड़ा नहीं है, उसने आपको त्यागा नहीं है, वो आपको दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन परमेश्वर आपके साथ में है। इस कठिन समय में भी, इस स्ट्रगल के समय में भी परमेश्वर आपके साथ में। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने आपको चुना है, आपको बुलाया है, आप उसकी निज प्रजा हैं, आप उसके बेटे बेटियां हैं, परमेश्वर आपके साथ में है। हालांकि मिस्री सोच रहे थे कि इजराइलियों का परमेश्वर कहाँ है, लेकिन कुछ समय बाद उन्होंने देखा कि इजराइल का परमेश्वर कितना बड़ा है। वो महान परमेश्वर है जो अपने लोगों को वहां से छुड़ाकर लेकर के चला गया। दानियल को जब शेरों की मांद में डाल दिया गया तो लोग भी सोच रहे होंगे कहाँ है, लेकिन जब दानियल उस शेरों की मांद से जीवित बाहर निकला, तब लोगों ने जाना कि परमेश्वर इसके साथ में इन शेरों की मांद में था। परमेश्वर दानियल के साथ में था। शद्रक मेशक अबेदनगो को जब आग के भट्टे में डाल दिया गया, तब उन्हें पता चला कि परमेश्वर इनके साथ में है। इस आग के भट्टे में उन्होंने परमेश्वर को देखा और उन्हें वो वहां से जीवित बाहर निकले।
परमेश्वर आपके साथ में है। वो आपको दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन परमेश्वर आपके साथ में है। इस समस्या में, इस स्ट्रगल में, इस प्रॉब्लम में परमेश्वर आपके साथ में है। इस बीमारी में परमेश्वर आपके साथ में है। वो बहुत जल्द आपको बाहर निकालेगा, क्योंकि यदि परमेश्वर आपके साथ में है तो आप पर यह समस्या विजय नहीं हो पाएगी। आप उस समस्या पर विजयी हो जाएँगे, उस बीमारी पर आप विजयी हो जाएँगे। तो अपने अंदर इस विश्वास को डालें, ये ना पूछे मेरा परमेश्वर कहाँ है, ये जाने कि परमेश्वर मेरे साथ में है। राइट now, इस समय परमेश्वर आपके साथ में है। आप जहाँ भी हैं परमेश्वर आपके साथ में है। जिस भी परिस्थिति में है परमेश्वर आपके साथ में है। वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा, कभी नहीं त्यागेगा, क्योंकि आपका बुलाने वाला विश्वास योग्य है। परमेश्वर का वचन कहता है, भजनकार कहते हैं कि चाहे मैं घोर अंधकार भरी हुई तारी तराई से होकर क्यों ना गुजरूं, मैं हानि से न डरूँगा, क्योंकि तू मेरे साथ में। अंधकार भरी हुई तराई से तो वो जा रहा है, लेकिन परमेश्वर वहाँ भी उसके साथ में। झील में जब तूफान आ गया, नाव डगमगाने लगी, चेले घबरा गए, लेकिन यीशु उनके साथ में था। यीशु उनके साथ में है। आज आपके जीवन में आंधी तूफान है, आज समस्याएँ हैं, स्ट्रगल हैं, लेकिन यीशु आपके साथ में है। उसने आपको नहीं छोड़ा है। पर्दे के पीछे परमेश्वर काम कर रहे हैं, आपके लिए योजनाएँ बना रहे हैं, आपको वो सही स्थान पर पहुँचाने के लिए प्लान कर रहे हैं, आपको उस जगह से, उस स्थिति से बाहर निकालने के लिए प्लान कर रहे हैं। परमेश्वर कार्य कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि परमेश्वर ने आँखें बंद कर रखी हैं और कान बंद कर रखे हैं कि वो आपकी प्रार्थना को न सुने, आपके दुखों को न देखे। नहीं, वो सब जानता है। यदि आप विश्वास में बने रहे, यदि आपका दृढ़ विश्वास बना रहा, तो आप कटनी को काटेंगे। आप दानियल की तरह उस शेरों की मांद से बाहर निकल आएँगे। आप सदरक मेशक अबेदनगो की तरह उस आग के धधकते हुए भट्टे से बाहर निकल आएँगे। यदि आपने परमेश्वर पे भरोसा रखा, यदि आप विश्वास में मजबूत बने रहे, यदि आपने अपने अंदर उठते हुए इन सवालों को वहीं दबा दिया, उन पर कंट्रोल कर दिया और कह दिया कि परमेश्वर कार्य कर रहे हैं, कह दिया कि परमेश्वर मेरे साथ में है, तो ये आपका विश्वास मजबूत करेगा। जब आपका विश्वास मजबूत होगा, प्रभु आपके जीवन में काम करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
मैं आशा करती हूँ कि प्रभु के इस सामर्थ्य वचन से आप सबने आशीष पाई है। आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी दयालु हमारे प्यारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं पिता। अपने जीवन में पिता हम आपको प्रथम स्थान देते हैं परमेश्वर। पहली तारीफ, धन्यवाद, आदर सिर्फ आपके नाम को मिले। धन्यवाद करते हैं पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा का अपने जीवन से परमेश्वर हम धन्यवाद करते हैं। आपने ये सुंदर पल प्रभु हम सबके जीवनों में दिया है पिता, ताकि परमेश्वर पिता हम आपके नाम की महिमा को कर सके, हम संगति के सहभागी बन सके और आपकी उपस्थिति को अपने जीवन में महसूस कर सके। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि आप हम सबकी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं पिता।
आपके कान हम सब की प्रार्थनाओं की ओर हैं, आप हमारे साथ में हैं पिता। धन्यवाद, आपने हमें अपना सहायक दिया है, उस पवित्र सहायक के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। और आज जितने भी लोग हमारे साथ इस प्रार्थना में शामिल हैं, प्यारे प्रभु यीशु आपसे दुआ है कि उन भाई बहनों के जीवन में आप कार्य करें, आप उनके लाइफ में कार्य करें प्रभु, आप अपने आप को उन पर प्रकट करें पिता परमेश्वर। खुदावंद हर एक जन आपकी उपस्थिति से भर जाए, एक एक जन महसूस करे परमेश्वर पिता कि आप उनके साथ में मेरे खुदावंद। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, हर प्रकार का डिस्टर्बेंस, हर प्रकार की नेगेटिविटी, हर प्रकार की परेशानी यीशु नासरी के नाम से इसी वक्त दूर करते हैं। दुष्ट के हर एक कार्य को हम यीशु के नाम से कैंसिल आउट करते हैं। प्यारे प्रभु हर एक के ऊपर आपके होली स्पिरिट का कंट्रोल मांगते परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते हैं आज के सुंदर वचन के लिए प्रभु, इस वचन के द्वारा आपने हर एक जन से बातचीत किया पिता। ये वचन प्रभु हर एक के जीवन में कार्य करे पिता। आज प्रभु यदि भजनकार दाऊद की तरह परमेश्वर पिता ये भी ऐसी सिचुएशन से होकर गुजर रहे हैं प्रभु, जब लोग इन पर उंगलियां उठा रहे हैं कि इनका परमेश्वर कहाँ है, जब पिता परमेश्वर बहुत टफ टाइम से होकर ये गुजर रहे हैं परमेश्वर पिता, जब मानो कि लगता है प्रभु सब तरफ से परेशानियां हैं और निराशाएं हैं प्रभु, ऐसे टफ समय में मेरे परमेश्वर पिता आपसे प्रार्थना है आपके लोगों का विश्वास, उनका भरोसा प्यारे परमेश्वर आप पर लगा है, उनकी नजरें तुझ पर लगी है पिता, वो तुझे पुकार रहे प्रभु, वो तेरी दुहाई दे रहे प्रभु। और मैं धन्यवाद करती हूँ कि तू अपने लोगों की सुधि लेता है, उन्हें उन समस्याओं से, उन टफ टाइम से, और जब लोग उन पर उंगलियां उठा रहे परमेश्वर, ऐसे समय में प्रभु तू अपने लोगों के दुखों को आनंद में बदलेगा प्रभु, तू उन्हें परेशानियों से छुटकारा देगा, आप उनके टफ समय को दूर करेंगे प्रभु और उन्हें अपने विश्राम में प्रवेश कराएंगे पिता। जो इनकी नाम धराई कर रहे प्रभु, आप इनकी नाम धराई के बदले इन्हें दुगना भाग देंगे पिता। मेरे पिता मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे परमेश्वर, विशेष रूप से प्रभु इस समय प्रभु जितने भी गलत विचार, गलत ख्याल इनके जीवन में आ रहे परमेश्वर, उन्हें हम यीशु के नाम से दूर करते हैं। हर प्रकार के नकारात्मक विचार यीशु नासरी के नाम से दूर हो जाएं प्यारे प्रभु। जब ऐसी सिचुएशन इनके जीवन में प्रभु कि जब हर कोई प्रभु इन्हें ये बात कह रहा है कि तेरा परमेश्वर कहाँ है, वो तेरे जीवन में कार्य क्यों नहीं कर रहा, मेरे पिता यदि ऐसी निराशाओं से होकर तेरे लोग गुजर रहे हैं पिता, तेरा वचन कहता है जिस प्रकार प्रभु जी दानियल प्रभु जी जब शेरों की मांद में डाला गया और हर तरफ से समस्या और परेशानियों में वो था, परंतु पिता उसका साथ आपने नहीं छोड़ा, आपने उस बहुत ही मुश्किल समय से बाहर उसे निकाला प्रभु जी, और इससे सब लोग जान पाए और सब लोगों का मुंह बंद हो गया क्योंकि शेरों की मान से वो जीवित बाहर निकला और वो जान गए कि परमेश्वर इसका इसके साथ में है। उसी प्रकार प्रभु जब ये समस्याओं में, परेशानियों में और बहुत नाना प्रकार के डिस्टर्बेंस में और डिप्रेशन में ये अपने जीवन को गुजारे प्रभु। और पिता मैं प्रार्थना करती हूँ जिस प्रकार आपने दानियल को उस प्रॉब्लम से बाहर निकाला, उसी प्रकार इन भाई बहनों को भी इस टफ टाइम से पिता बाहर निकाले, इस मुश्किल दौर से, इस मुश्किल बातों से इन्हें बाहर निकाले। जब ये सफरिंग कर रहे हैं प्रभु, बहुत ज्यादा प्रभु संघर्ष अपने जीवन में कर रहे हैं खुदा, तो आप इन्हें बाहर निकालें ताकि लोग जान पाए कि आप अपने लोगों के साथ रहते, आप उन्हें कभी नहीं छोड़ते, कभी नहीं त्यागते। आपका वचन सत्य है, आपका वचन कहता है कि मनुष्य धोखा दे सकता है, परंतु पिता तूने कहा कि मैं तुझे कभी धोखा नहीं दूंगा। यस my Lord father, यदि आज ऐसी सिचुएशन है जब लोगों ने, परिवार के लोगों ने या फिर इनके फ्रेंड्स ने पिता, इनके लाइफ पार्टनर ने प्यारे प्रभु इन्हें धोखा दे दिया हो, परंतु पिता ऐसे समय में आप उनके साथ में हैं, आप इस प्रॉब्लम से इन्हें बाहर निकाले मेरे खुदा और इनके जीवन में खुशहाली को लेकर आए, क्योंकि पिता आप अपने लोगों की प्रार्थना सुन रहे हैं और पर्दे के पीछे आप उनके लिए योजनाओं को बना रहे हैं, आप उनके लिए रास्ते तैयार कर रहे हैं। और धन्यवाद पिता कि आज ये विश्वास से पिता उन रास्तों को देखने पाए पिता परमेश्वर, जो कि आपके द्वारा बनाए जा रहे हैं और जिनमें इन्हें चलना है, और वो प्रभु तेरे विश्वास के द्वारा वो उस राह पर चलने पाएंगे पिता, जो दिखती तो नहीं है परंतु तेरे द्वारा कंस्ट्रक्ट की जा रही है पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ। इस समय जितने लोग बीमार हैं मेरे यीशु, आपसे प्रार्थना है, आपका वचन सत्य है, आपका वचन कहता है कि यदि कोई बीमार हो तो उस पर हाथ रखकर प्रार्थना करो तो वह चंगा हो जाएगा। प्रभु यीशु, मैं अपने हाथों को बढ़ाती हूँ पिता, मुझसे पहले प्रभु तूने अपने सामर्थ्य हाथ को इन भाई बहनों पर, इनके बच्चों पर, हर एक बीमार व्यक्ति पर रखा है पिता, जो दर्द में, तकलीफ में, घाव में, चोट में है प्रभु, उनके शरीर में रोग है पिता, अंदरूनी अंग काम करना बंद कर दिए और, और, और भी बहुत सी बीमारियां प्रभु इनके शरीर में है। यीशु के नाम से वो सारी बीमारियों को आज्ञा देते हैं, यीशु के नाम से सारी बीमारियां इन्हें छोड़कर जाओ यीशु नासरी के नाम से। छोटे बच्चे प्रभु सर्दी, जुकाम, बुखार से पिता और हर प्रकार के रोग से प्रभु छुटकारा पाए पिता। प्रभु जब उन्हें वॉमिटिंग हो रहा है, जॉन्डिस हो गया है प्रभु, टाइफाइड हो गया प्रभु, और भी बहुत सी बीमारियां प्रभु जो बच्चे ग्रसित हैं प्रभु यीशु नासरी के नाम से इसी वक्त सारे बच्चे चंगे हो जाएं यीशु के नाम से। जो खाना नहीं खाते प्रभु, जिन्हें फूड डाइजेस्ट नहीं होता, यीशु के नाम से प्रभु उनके डाइजेशन सिस्टम को आप स्ट्रांग करें पिता और वो अच्छी फीडिंग लेने पाए पिता, और प्रभु वो बच्चे प्रभु भले चंगे और स्वस्थ रहें। नौजवानों के लिए प्रार्थना करते हैं जो डिप्रेशन में है खुदावंद, डिप्रेशन की बीमारी में मेरे प्रभु, और भी अन्य बीमारी, एलर्जी, इन्फेक्शंस, ब्लड की कमी, शारीरिक कमी, हार्मोन्स डिसबैलेंस, यीशु नासरी के नाम से सारी बीमारियां चली जाए। यदि प्रभु कैंसर, ट्यूमर और प्रभु इनकी किडनी में, हार्ट में प्रॉब्लम है या फिर कोई भी इंटरनल प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से वो प्रॉब्लम दूर हो जाए। हम आज्ञा देते हैं सारी बीमारियां जवानों को छोड़कर जाए यीशु के नाम से। खुदावंद हम बुजुर्गों के लिए प्रार्थना करते हैं, शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी, सर्वाइकल प्रॉब्लम, घुटनों की समस्या प्रभु, अंदरूनी अंगों में समस्या, नसों में, मांस में समस्या, यीशु नासरी के नाम से प्रभु ये इसी वक्त चंगे हो जाएं। हम बीमारियों को आज्ञा देते हैं, बुजुर्गों के शरीर से निकल कर चले जाओ। इनकी आंखों को, इनके कानों को, इनके मुंह को आप चंगा करें प्रभु। इनकी किडनी को आप हील करें, इनके स्टमक को, इनके हार्ट को, इनके लंग्स को आप हील करें प्रभु। यदि कोई भी ऐसी बीमारी प्रभु जिसके लिए डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि अब ठीक नहीं हो सकता, परंतु पिता मुश्किल काम आपके लिए आसान है यीशु, आप इन्हें जीवन देने आए हैं प्रभु। यीशु के नाम से कोई भी बीमारी प्रभु इनके शरीर में कार्य न करने पाए। हर एक बीमारी को हम रद्द करते हैं, उसे डिस्ट्रॉय करते हैं यीशु के नाम से, और हीलिंग को अनाउंस करते हैं in the name of Jesus. प्रभु यीशु आपके वचन पर हम विश्वास करते हैं। आपका वचन कहता है, निश्चय मैंने तेरे रोगों को सह लिया और तेरे दुखों को उठा लिया है। हर एक बीमारी के विरोध में हम इस वचन को प्रोक्लेम करते हैं प्रभु। पाइल्स की बीमारी यीशु के नाम से दूर होने पाए, फिशर, हेमोरॉइड्स यीशु के नाम से नष्ट होने पाए पिता। Thank you Father Lord Jesus. आपने प्रभु इनकी रसोलियों को, इनके अर्थराइटिस को पिता आपने नष्ट किया परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु मैं धन्यवाद करती हूँ, हर एक वो रोग जो इन्हें परेशान कर रहा है प्रभु यीशु तेरे नाम से वो नष्ट हो गया पिता। आपने अपने लोगों के दुखों को, उनकी बीमारियों को उठा लिया पिता, उन्हें आपने चंगा किया। आज रात के लिए हम प्रार्थना करते हैं जिन्हें नींद ना आने की समस्या परमेश्वर, जो डरावने सपने देखते हैं, जो डरते हैं प्रभु, घबराते हैं, व्याकुल होते हैं, यीशु मसीह इन सारी प्रॉब्लम से उन्हें छुटकारा दे, वो निश्चिंत होकर सोने पाए पिता। कल का दिन तेरे साथ में देखे प्रभु, और प्रार्थना है कि अच्छी नींद से अपने लोगों को सुलाएं। जितने लोग आज हमारे साथ मिलकर प्रार्थनाएं किए हैं पिता, उनके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उनके फैमिली मैटर, उनके पर्सनल मैटर्स हैं पिता, अपने जॉब से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड पिता परमेश्वर प्रभु, संतान से रिलेटेड पिता, आपसे दुआ है प्रभु आप इनकी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करें। जिन बहनों के पास कोई भी संतान नहीं, आप उन्हें संतान की आशीष दे मेरे पिता। जिनका मैरिज नहीं हो पाया उनके अच्छे जीवन साथी दे पिता परमेश्वर। घर की आशीष आप इन्हें दे पिता। जो कुछ इनकी नीड है उसे आप पूरा करें, क्योंकि आप अपने बच्चों को बेस्ट से बेस्ट देते हैं। धन्यवाद पिता, आज के सुंदर शाम में आपने हर एक जन की प्रार्थना को सुना, उनके परिवारों में शांति दिया प्रभु, आनंद दिया प्रभु, हर एक के प्रति मेल मिलाप दिया प्रभु, और सिचुएशन को आपने प्रभु अंडर कंट्रोल किया है खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ, धन्यवाद देते हैं पिता जितनों ने YouTube comments, Instagram, Facebook, Telegram के माध्यम से अपनी प्रार्थना विनतियों को लिखित रूप में भेजा है प्रभु, धन्यवाद आपका, धन्यवाद कि आपने उन भाई बहनों की सुधि लिया है। धन्यवाद करते हैं पिता, आज के इस सुंदर शाम में प्रभु हर एक जन पर तेरी दया सदा सर्वदा के लिए बनी रहे। और प्रभु मैं चाहती हूँ प्रभु कि हर एक को आप वचन, प्रार्थना और संगति में बढ़ाएं पिता। धन्यवाद करते हैं, यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।